पाठगत प्रश्नोत्तर के अंतर्गत आज हम अध्याय एक रासायनिक अभिक्रियाएँ एवं समीकरण के कुछ पाठगत प्रश्न पढ़ेंगे और साथ ही आप अन्य प्रश्नों के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहिएगा। आपको अन्य प्रश्न भी लगातार मिलते चले जाएँगे। आपको यूट्यूब पर केवल ये नाम सर्च करना है और प्लेलिस्ट में जाइए, किसी भी चैप्टर के क्वेश्चन आंसर देख सकते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि एक जो भूरे रंग का चमकदार तत्व है उसको वायु की उपस्थिति में जब आप गर्म करते हैं तो वो काले रंग का हो जाता है। तो एक भूरे रंग का चमकदार तत्व कॉपर है और कॉपर को जब हम वायु की उपस्थिति में गर्म करते हैं तो कॉपर का रंग कैसा हो जाता है? काला पड़ जाता है। ठीक है, और जो काला पड़ता है वो काले रंग का यौगिक होता है हमारा copper_oxide। ठीक है, तो देखिए तत्व तो हो गया कॉपर और वायु की उपस्थिति में जलाया तो ऑक्सीजन से याद रख लीजिएगा ऑक्साइड, तो ये हो जाएगा copper_oxide। ठीक है, CuO। अगला हमारा प्रश्न है कि निम्न पदों का वर्णन कीजिए और प्रत्येक का एक एक उदाहरण दीजिए, जैसे संक्षारण और विकृतगंधिता। तो संक्षारण क्या होता है? संक्षारण जैसे लोहे में जो जंग लगती है वो संक्षारण का एक उदाहरण है। तो संक्षारण में क्या होता है कि जो धातु होती है वो अपने आसपास अम्ल है, आर्द्रता है, इनके संपर्क में आती है। ठीक है, आपने देखा होगा बारिश के समय में, बारिश के मौसम के बाद जो आर्द्रता बनी रहती है उसके कारण जो जंग लगने का आपने ज़्यादा देखा होगा। तो कोई भी धातु अपने आसपास अम्ल, आर्द्रता आदि के संपर्क में आती है तो उसकी ऊपरी परत धीरे-धीरे या तो समाप्त होने लगती है या क्षरण होने लगती है और उसको कहते हैं संक्षारित होना, और यह प्रक्रिया कहलाती है संक्षारण, जैसे लोहे पर जंग लगना। अब अगर आपने उसको संक्षारण लंबे समय तक होता रहा तो पूरी धातु भी समाप्त हो सकती है। संक्षारण से बचाव के लिए धातुओं पर हम पेंट करते हैं, यशद लेपन करना, मिश्र धातु बनाना, ये उसके उपाय हैं। दूसरा प्रश्न है विकृतगंधिता क्या है? जैसे आपने देखा होगा कि तेल या जो वसायुक्त खाद्य पदार्थ हैं जैसे चिप्स है या सेव है, उनको आप लंबे समय तक खुला छोड़ दें तो उनका क्या होता है, ऑक्सीकरण हो जाता है। ठीक है, और उनका स्वाद और गंध बदल जाते हैं, वो खाने योग्य नहीं होते इस रहते, इसे कहते हैं विकृतगंधिता। अब उनके लिए क्या करते हैं अपन वायुरोधी बर्तन में रख दें। आपने देखा होगा कि जो शॉप्स हैं उनमें वो आ, कांच के उसमें बंद करके उसको रखते हैं, बिल्कुल एयर टाइट डिब्बे में, या प्रतिऑक्सीकारक मिलाकर, है ना, और नाइट्रोजन से प्रभावित करके भी विकृतगंधिता को रोका जा सकता है। मतलब हम उसको आ, उसका इस अगले प्रश्न से समझिए इसको कि नाइट्रोजन से कैसे प्रभावित करते हैं। तो जैसे, जैसे प्रश्न है कि तेल या वसायुक्त खाद्य पदार्थों को नाइट्रोजन से प्रभावित क्यों किया जाता है? मतलब आपने देखा होगा कि जो चिप्स के पैकेट्स जो होते हैं वो, वो बड़े फूले फूले से रहते हैं। मतलब उसमें क्या करते हैं कि उसमें, उसमें से ऑक्सीजन को हटाकर क्या करते हैं, नाइट्रोजन भर देते हैं। तो नाइट्रोजन क्या करता है कि कम सक्रिय गैस है, तो वो क्या करता है कि जो, जो चिप्स आदि होता है उनका ऑक्सीकरण नहीं होने देता है, मतलब उससे वातावरण से उसको प्रभावित नहीं होने देता है, जिससे वो लंबे समय तक क्या होती है, सुरक्षित बनी रहती है। धन्यवाद।